नमस्कार दोस्तों, मैं दीवान सिंह आप सभी का एक बार फिर स्वागत करता हूं GK by Diwan sir YouTube channel पे। तो जी आज का पहला प्रश्न आपके लिए, भारत के निम्नलिखित क्षेत्रों में से अगर हम बात करें उष्ण स्थल माना जाता है तो बताइए इसका आंसर क्या होगा। उष्ण स्थल माना जाता है तो जी इसका राइट आंसर होगा, बताइए आपके पास पाँच सेकंड का टाइम है, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए। वेरी गुड। तो राइट आंसर होगा पश्चिमी घाट, यानी हम बात करें पश्चिमी घाट, आंसर होगा सी इसका। पश्चिमी घाट को सह्याद्री पर्वत श्रृंखला के नाम से भी जाना जाता है, याद रहे दोस्तों। अगले क्वेश्चन पे चलें। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, क्वेश्चन नंबर दो, कौन सा एक तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? तो कौन सा एक तारा पृथ्वी के सर्वाधिक समीप है? ध्रुव तारा, अल्फा सेंचुरी, सूर्य और लबुदक, यानी ये चार ऑप्शन आपके सामने हैं। पृथ्वी के नज़दीक सबसे नज़दीक तारा बताना है, जल्दी कीजिए comment. Very good very good, सभी का आंसर ठीक आ रहा है जी बिल्कुल। तो इसका आंसर होगा सूर्य। क्या आंसर होगा? इसका आंसर होगा ग, यानी सी, सूर्य। सूर्य सबसे नज़दीक पृथ्वी का तारा है। दो नंबर की हम बात करें तो अल्फा सेंचुरी आ जाएगा। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर तीन, भारतीय उपमहाद्वीप पर ग्रीष्म ऋतु में उच्च तापमान और निम्न ताप हिंद महासागर में वायु कर्षण करते हैं जिसके कारण प्रभावित होती है। क्या प्रभावित होती है भाई बताइए, क्या प्रभावित होती है इनमें से? व्यापारिक हवाएं, दक्षिणी पूर्वी मानसून, दक्षिणी पश्चिमी मानसून और पश्चिमी हवाएं। तो जी इसका राइट आंसर होगा सी, दक्षिण पश्चिम मानसून। याद रहे दक्षिण पश्चिम मानसून, आंसर सी होगा। और अगला क्वेश्चन है आपके सामने, आंसर दीजिए इसका, कौन सा एक लेगून द्वीप है? आपको बता दूं मैं कि इसकी pdf के लिए आप मेरे टेलीग्राम लिंक पे जा सकते हो। टेलीग्राम लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है दोस्तों, वहाँ पे आपको टेलीग्राम ज्वाइन करना है, टेलीग्राम डाउनलोड करना है। अगर आपके पास पहले से ही डाउनलोड है तो आप अपने आप वहाँ टेलीग्राम पे सीधे डायरेक्ट ओपन हो जाएंगे और ज्वाइन कर लेना, वहाँ बिल्कुल फ्री है। ये pdf भी आपके लिए फ्री रहेगी। कौन सा एक लेगून द्वीप है? तो जी इसका आंसर होगा ए, अष्टमुदी झील एक लेगून द्वीप है। देखिए मैं आपको बता दूं, जो लेगून होती है उसको बोलते हैं समुद्र के नज़दीक उथला हुआ क्षेत्र, खारे पानी की झील हो, जैसे अष्टमुदी झील है ये केरल में है, चिल्का झील उड़ीसा में है, पेरियार झील केरल में है, पुलिकट झील तमिलनाडु में है। तो इसका आंसर होगा ए। ओके, आंसर क्या होगा? ए। अगले क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर फाइव आपके सामने है, ज्वालामुखी उद्गार नहीं होते हैं। तो ज्वालामुखी उद्गार नहीं होते हैं बाल्टिक सागर, काला सागर, कैरिबियन सागर, कैस्पियन सागर। बताइए आंसर, जल्दी जल्दी कमेंट कीजिए भाई।
शाबाश। तो इसका आंसर होगा, हम बात करें तो इसका आंसर रहेगा जी राइट आंसर बाल्टिक सागर, ए आंसर रहेगा। क्या आंसर रहेगा? ए आंसर रहेगा दोस्तों। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से केंद्र शासित प्रदेशों में आंच जनजाति के लोग भी रहते हैं। कौन सी जनजाति के? आंच जनजाति के लोग भी रहते हैं, बताइए। आंसर आपके सामने है, चारों के चारों ऑप्शन। आंच जनजाति के लोग कहाँ रहते हैं? तो अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। कहाँ रहते हैं दोस्तों? अंडमान निकोबार द्वीप समूह में। आंसर रहेगा इसका ए। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपके सामने सेवन है, क्वेश्चन नंबर सात आपके सामने है, बताइए फटाफट इसका आंसर। नंदा देवी चोटी किस भाग में है? नंदा देवी चोटी किस भाग में है? असम हिमालय, नेपाल हिमालय, पंजाब हिमालय, कुमाऊं हिमालय। ये आपको बता दूं ये बांटे गए हैं जो हिमालय हैं उसको हम बात करें जो पश्चिम से पूर्व की तरफ बांटे गए हैं, तो इनमें से आंसर होगा कुमाऊं हिमालय के भाग में। क्या आंसर होगा? कुमाऊं हिमालय के भाग में। वेरी वेरी इंपॉर्टेंट है दोस्तों ये। और इसकी ऊंची चोटी की ऊंचाई कितनी है कमेंट करके बताओगे, नंदा देवी चोटी की ऊंचाई कितनी है। ये बात करें भारत की दूसरी ऊंची चोटी है और विश्व की तीसरी ऊंची चोटी है। अगले क्वेश्चन पे चलें। अगला क्वेश्चन है आपके सामने, भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? भारत का सबसे ऊंचा बांध कौन सा है? टिहरी बांध, कौशल्या बांध, भाखड़ा बांध, कृष्णा बांध। तो जी इसका आंसर होगा टिहरी बांध। क्या होगा? टिहरी बांध। तो टिहरी बांध है भारत का सबसे ऊंचा बांध है, ये उत्तराखंड में स्थित है भागीरथी नदी पे। और इसकी ऊंचाई है कितनी टोटल हम बात करें ऊंचाई की तो आप कमेंट करके बताओगे ऊंचाई कितनी है इसकी टोटल कुल ऊंचाई आपसे मैं पूछ रहा हूँ। अगला क्वेश्चन आपके सामने है क्वेश्चन नंबर नाइन, बताइए आंसर। क्वेश्चन नंबर नाइन, पिछोला झील कहाँ है? पिछोला झील कहाँ है? वेरी वेरी इंपॉर्टेंट, बहुत इंपॉर्टेंट झील है ये। पिछोला झील कहाँ है? जी बिल्कुल सही आंसर है राजस्थान। राजस्थान में हम बात करें पिछोला झील है वो उदयपुर जिले में है। कौन से जिले में है? उदयपुर जिले में है दोस्तों, याद रहे। अगले क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर दस आपके सामने है, बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? बंगाल का शोक किस नदी को कहते हैं? दामो दामोदर नदी, सोन नदी, गंडक नदी, कृष्णा नदी। तो जी इसका आंसर होगा दामोदर नदी। बंगाल का शोक दामोदर नदी को कहते हैं। आंसर क्या होगा? आंसर होगा ए। ये लीजिए आपके सामने ए आंसर इसका। अगला क्वेश्चन आपके सामने रहेगा क्वेश्चन नंबर ग्यारह, चावल का देश किसे कहते हैं? चावल का देश किसे कहते हैं बताइए, चावल का देश किसे कहते हैं? तो जी चावल का देश है वो किसे कहते हैं? थाईलैंड, मिस्र, चीन और पाकिस्तान। तो आंसर होगा इसका ए, थाईलैंड। थाईलैंड को चावल का देश कहते हैं दोस्तों।
अगला क्वेश्चन आपके सामने है, वनों का देश किसे कहते हैं? बताइए वनों का देश किसे कहते हैं? कीजिए कमेंट फटाफट। वनों का देश किसे कहते हैं? अभी तक जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, बेल आइकन दबा लेना ताकि आने वाले टाइम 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 पे आपको नोटिफिकेशन मिलता रहे इसका। जी बिल्कुल, वनों का देश किसे कहते हैं? तो वनों का देश कांगो गणराज्य को कहते हैं, कांगो गणराज्य को कहते हैं। आंसर होगा सी। तो अगले क्वेश्चन पे चलें। क्वेश्चन नंबर आपके सामने है तेरह नंबर क्वेश्चन, बताइए आंसर। स्वच्छ जल में जल की मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? स्वस्थ जल की मछली का सबसे बड़ा उत्पादक देश कौन सा है? ऑप्शन है आपके सामने, अपने बात करें चीन, भूटान, नेपाल, अफगानिस्तान। बताइए फटाफट कमेंट कीजिए। वेरी गुड, जल्दी से जल्दी आंसर बताइए भी, शाबाश। और अपना स्कोर है कमेंट बॉक्स में, जो तीस क्वेश्चन है इसके अंदर तीस में से जिसके बीस प्लस है तो वो कंपटीशन लाइन में है, अच्छे से कंपटीशन लाइन में है। अगर आपका बीस से कम स्कोर है तो आपको बहुत ज़्यादा मेहनत करने की ज़रूरत है। अगर आपका स्कोर पच्चीस से अधिक है तो आप अस्सी परसेंट सिलेक्शन के दावेदार हैं, अस्सी परसेंट सिलेक्शन के दावेदार हैं। आपको मेरी कसम लगे कोई गलत बात करे अपने स्कोर नहीं बताएगा, सही से स्कोर बताएंगे। तो स्वच्छ जल की मच स्वच्छ जल की मछली सबसे बड़ा उत्पादक देश है वो चाइना है, चीन है दोस्तों, चीन। अगले क्वेश्चन पे चलें। भारत का सबसे बड़ा बात, भारत का सिलिकॉन वैली किसे कहा जाता है? भारत का सिलिकॉन वैली कौन सा है? तो ये नॉर्मल क्वेश्चन है, बहुत बार एग्जाम में रिपीट हुआ है, बताइए। तो जी बिल्कुल सही आंसर है आप सभी का, जिन जिनका आंसर ए है, बेंगलोर है, बेंगलुरु है, बिल्कुल सही है, बेंगलुरु को कहते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन नंबर पंद्रह, सर्वाधिक मूंगफली होती है, सर्वाधिक मूंगफली होती है चीन, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया, नेपाल। तो सबसे अधिक मूंगफली का उत्पादक देश कौन सा है? जी बताइए, शाबाश, वेरी गुड। सर्वाधिक मूंगफली होती है। अभी तक जिसने वीडियो लाइक नहीं की तो वीडियो को लाइक भी कर देना, क्योंकि बहुत इंपॉर्टेंट डाटा है आपके लिए। तो जिसका आंसर होगा चीन, सर्वाधिक मूंगफली का उत्पादन करता है चीन, आंसर होगा ए। तड़ित झांझाओं का देश किसे कहते हैं? तड़ित झांझाओं का देश किसे कहते हैं? इसका मतलब है कि जो बात करें जो बिजली होती है, जो तड़ित होती है, उन झांझाओं का देश सर्वाधिक कहाँ होती है ये? तो बताइए, नेपाल, भूटान, चीन, अमेरिका। जी जल्दी दीजिए आंसर इसका। बिल्कुल इसका आंसर होगा B, Bhutan. Bhutan, very good, Bhutan है जिनका, उनका सभी का सही है। अगले क्वेश्चन पे चले, क्वेश्चन नंबर आपके सामने सत्रह, बताइए मरुस्थल की राजधानी किसे कहते हैं? मरुस्थल की राजधानी किसे कहते हैं?
तो मरुस्थल की राजधानी किसे कहते हैं? जैसलमेर। आंसर डी होगा दोस्तों, जैसलमेर को मरुस्थल की राजधानी कहते हैं। लोहा सर्वाधिक पाया जाता है, बताइए। कायांतरित चट्टानों में, भूरी चट्टानों में, आग्नेय चट्टानों में, अवसादी चट्टानों में। दीजिए आंसर, लोहा सर्वाधिक पाया जाता है। तो जी हाँ, जिनका आंसर सी आया है, सी आया है, आग्नेय चट्टान आया है, उन सभी का राइट है। तो आंसर होगा इसका सी, आग्नेय चट्टान। अगले क्वेश्चन पे चले। क्वेश्चन है आपके सामने अगला, वो रहेगा उन्नीस नंबर क्वेश्चन, सर्वाधिक नलकूप कहाँ पर है? उत्तर प्रदेश, बिहार, हरियाणा, पंजाब। दीजिए आंसर, दीजिए जल्दी जल्दी आंसर। सर्वाधिक नलकूप कहाँ है? तो बिल्कुल वेरी गुड, जिन जिनका आंसर सर्वाधिक नलकूप यूपी आया है, यूपी रहेगा, क्योंकि आपको पता है सर्वाधिक अगर बात करें तो अनाज उत्पादन भी यूपी करता है, सर्वाधिक पानी भी यूपी में वैसे लगता है। अगर हम बात करें तो नदियों का अगर प्रदेश है तो पांच नदियों का वो पंजाब है। ठीक है दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। विश्व के फल उत्पादन में भारत का योगदान कितने परसेंट है? विश्व में फल उत्पादन में भारत का योगदान है कितने परसेंट है? दीजिए आंसर। पंद्रह परसेंट, बीस परसेंट, तीस परसेंट, दस परसेंट। जी बिल्कुल बिल्कुल सही जा रहे हो, सही जा रहे हो एकदम। पंद्रह परसेंट राइट रहेगा ए आंसर, पंद्रह परसेंट। अगला क्वेश्चन आपके सामने, क्वेश्चन नंबर रहेगा इक्कीस, शेक्सपियर बीच कहाँ है? शेक्सपियर बीच कहाँ है? बीच का आपको पता होगा, जिसको नहीं पता बता देता हूँ, समुद्र के पास बना हुआ ऐसा क्षेत्र, ठीक है, जो कि रेलगाड़ी का एक मार्ग हो। बताइए शेक्सपियर बीच कहाँ है? तो जी ये इंग्लैंड में है। कहाँ रहेगा? इंग्लैंड में है। इंग्लैंड और फ्रांस की ये दूरी बहुत कम करता है। अगला, विश्व का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? विश्व का सबसे शुष्क स्थान कौन सा है? अल्जीरिया, रूस, अटाकामा, नाइजीरिया। दीजिए आंसर, शाबाश, बाईस का आंसर दीजिए। वेरी गुड, अटाकामा। क्या आंसर आएगा? अटाकामा। वेरी गुड, अटाकामा रहेगा आंसर, सी रहेगा। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर आपके सामने है ट्वेंटी थ्री, बताइए आंसर। विश्व का सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है? विश्व की सबसे व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है, व्यापार करने वाली? राइन नदी, वोल्गा नदी, पेरियार नदी या पेरियार नदी, गंगा नदी। बताइए। तो जी आंसर रहेगा राइन नदी। कौन सी नदी रहेगा? राइन नदी। आप मेरे को कमेंट करके बताओगे कि भारत की सबसे बड़ी व्यस्त व्यापारिक नदी कौन सी है, ठीक है, ये आपके लिए क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन आपके सामने, केरल का तट क्या कहलाता है? केरल का तट क्या कहलाता है बताइए। मालाबार तट, समुद्री तट, कोरोमंडल तट, इनमें से कोई नहीं।
जी बिल्कुल, केरल का तट क्या कहलाता है? केरल का तट कहलाता है, जिन जिन का आंसर ए है मालाबार तट, उनका सभी का राइट है। तो आंसर क्या होगा? ए, मालाबार तट। पीडीएफ के लिए आप टेलीग्राम लिंक पे जा सकते हो, पीडीएफ टेलीग्राम लिंक पे डाल दी जाएगी वीडियो के पोस्ट होने के दो घंटे बाद। केवलादेव नेशनल पार्क कहाँ है? केवलादेव नेशनल पार्क कहाँ है? Bharatpur Rajasthan, Thiruvananthapuram Punjab. Keoladeo national park कहाँ है? केवलादेव नेशनल पार्क ये भारत का पहला पक्षियों के लिए पार्क है, ठीक है, पहला पक्षियों के लिए पार्क है। बताइए केवलादेव नेशनल पार्क। जी बिल्कुल, भरतपुर, भरतपुर राजस्थान में है, भरतपुर आंसर आएगा इसका, ठीक है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, खेतड़ी प्रसिद्ध है किसके लिए? तांबा के लिए, लोहे के लिए, प्लास्टिक के लिए, टीन के लिए। खेतड़ी, खेतड़ी झुंझुनू में पड़ता है, झुंझुनू राजस्थान में है। खेतड़ी किसके लिए प्रसिद्ध है? तांबा के लिए प्रसिद्ध है। जिन जिनका आंसर ए है उन सभी का राइट है। अगला क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 27, विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? वेरी वेरी सिंपल पर्सन, नील नदी है। विश्व की सबसे बड़ी नदी कौन सी है? नील नदी है। इसकी लंबाई 6648 किलोमीटर है। और नील नदी का उद्गम हम बात करें दक्षिण अफ्रीका की विक्टोरिया झील से होता है। कहाँ से? विक्टोरिया झील से होता है दोस्तों। अगला क्वेश्चन, भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है? भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर कौन सी है? तो भारत की सबसे बड़ी सिंचाई नहर है इंदिरा गांधी नहर। कौन सी है? इंदिरा गांधी नहर। इंदिरा गांधी नहर की बात करें तो ये 31 मार्च उन्नीस सौ अट्ठावन में बनी, उद्घाटन हुआ था। और इसका बात करें हम तो 2 फरवरी अपने उन्नीस सौ चौरासी, उन्नीस सौ चौरासी की बात करें तो इसका नाम बदल दिया गया था। और इसका नाम बदलकर पहले ये राजस्थान नहर के नाम से जानी जाती थी, अभी वर्तमान में इंदिरा गांधी नहर के नाम से जानी जाती है। ओके दोस्तों, अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। अगला क्वेश्चन आपके सामने है, क्वेश्चन रहेगा सर्वाधिक काली मिट्टी कहाँ पाई जाती है? महाराष्ट्र में, आंध्र प्रदेश में, तमिलनाडु में, केरल में। ये क्वेश्चन HSSC ने भी पूछा है, एसएससी में भी आया हुआ है, रेलवे में भी, रेलवे में भी आया हुआ है, सभी एग्जाम में पूछा हुआ है। तो अभी तक जिसने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर लेना। बहुत इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट वीडियो लेके आ, लेके आ रहा हूँ आपके सामने। और बहुत ही जल्द मैं आपको बता देता हूँ, मैं अपना सेटअप तैयार कर रहा हूँ, लगभग तैयार हो चुका है। आपको शाम को एक टाइम फिक्स कर दूंगा और टाइम के अनुसार बिल्कुल मैं आपको कह रहा हूँ कि मैं जब आपको कहता हूँ क्लास का टाइम तो कभी आधा घंटा कभी बीस मिनट लेट हो जाता है। कारण यही रहता है कि मेरे को थोड़ा दूर जाके वहाँ स्टूडियो में जाना पड़ता है। अभी अपने रूम में ही स्टूडियो बना रहा हूँ, जिसके कारण आपको टाइम टू टाइम क्लास मिलती रहेगी। तो आप मेरे को कमेंट करके बता देना कि शाम को क्या टाइम उचित रहेगा।
शाम को टाइम क्या उचित रहेगा? छः बजे को छोड़ के, छः बजे बहुत सारी क्लासें होती है, सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, कभी भी दस बजे तक बता देना, मैं क्लास ले सकता हूँ रात को दस बजे भी, ठीक है। और सवेरे भी आपको एक क्लास लाइव, सवेरे बताना मेरे को आप सुबह सुबह सात बजे, आठ बजे, नौ बजे, दस बजे, ग्यारह बजे, कितने बजे क्लास चाहिए। जिन जिन के ज़्यादा कमेंट आएंगे अपने बात करें उसी टाइम क्लास, दो क्लासें फिक्स कर रहा हूँ मैं। तो सर्वाधिक काली मिट्टी पाई जाती है महाराष्ट्र में, कहाँ पे? महाराष्ट्र में, ठीक है दोस्तों। नंबर दो पे गुजरात आएगा। यूरोप का सर्वाधिक महत्वपूर्ण बंदरगाह, यूरोप का सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह हम बात करें रॉटरडम। रॉटरडम कहाँ पर है? रॉटरडम जो है, रॉटरडम बंदरगाह है यूरोप का सबसे महत्वपूर्ण बंदरगाह कहाँ है? यूएसए में है, ब्राज़ील में है, कनाडा में है, नीदरलैंड में है? बताइए। शाबाश, वेरी गुड। तो जी इसका आंसर क्या होगा? आंसर होगा नीदरलैंड, नीदरलैंड में है दोस्तों। अधिक जानकारी के लिए आप हमारे यूट्यूब चैनल पे भी जा सकते हो, GK by Diwan sir channel पे। बाकी आप यही चैनल देख रहे हो, ये पीडीएफ के लिए बनाया गया है, जो भी पीडीएफ देखेगा वो इस चैनल पे भी आ सकता है। धन्यवाद दोस्तों, अगली क्लास में मिलते हैं, तब तक के लिए जय हिंद, राम राम, नमस्ते। जीतेगा भारत, हारेगा कोरोना। Good bye.